हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका NILESH CLASSES YouTube channel में। तो गाइज इस वीडियो में मैंने लाया है क्लास 10th वालों के लिए भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघुत्तरीय प्रश्न। तो गाइज इस वीडियो को आप थोड़ा सा भी मिस मत कीजिए और अंत तक देखते रहिए। और इसमें मैंने चार क्वेश्चन अडॉप्ट किए हैं और चारों काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो देखिए हम लोग का पहला क्वेश्चन है, निम्न के मात्रक लिखिए, यानी कुछ ये मैंने ले ली है, ये आपके बहुविकल्पीय प्रश्न में आ जाते हैं, तो आप देख लीजिए इनके मात्रक। तो गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबाना ना भूले, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो हम लोग का पहला क्वेश्चन है कि निम्न के मात्रक लिखिए। तो उसमें पहला है विद्युत आवेश। तो मैं बता दूं कि विद्युत आवेश का मात्रक कूलाम होता है। सेकंड है विद्युत धारा, तो विद्युत धारा का मात्रक जो है एम्पियर होता है। थर्ड है विभवांतर। थर्ड क्या है? विभवांतर। विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। उसके बाद चौथा है प्रतिरोध। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। और उसी प्रकार पांचवा है हम लोग का विद्युत वाहक बल। तो विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। तो फिर एक बार मैं और एक बार और दोहरा दूं, विद्युत आवेश का मात्रक कूलाम, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, विभवांतर का मात्रक वोल्ट, प्रतिरोध का मात्रक ओम और विद्युत वाहक बल का मात्रक वोल्ट होता है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, ये पांचों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा आपके बोर्ड एग्जाम में और किसी का मात्रक लगभग नहीं पूछता है। उसके बाद आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है सेकेंड हम लोगों का क्वेश्चन है, थोड़ा मैं इसे जूम कर दूँ या सेकंड आप देख सकते हैं हम लोगों का क्वेश्चन है, वैद्युत ऊर्जा से आप क्या समझते हैं? वैद्युत ऊर्जा से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है यार। तो देखिए उत्तर आप आंसर इसका क्या लिखेंगे कि किसी चालक में वैद्युत आवेश के प्रवाहित होने से जो ऊर्जा व्यय होती है उसे वैद्युत ऊर्जा कहते हैं। एक बार मैं और पढ़ देता हूँ, किसी चालक में वैद्युत आवेश के प्रवाहित होने से जो ऊर्जा व्यय होती है उसे वैद्युत ऊर्जा कहते हैं। तो यही आप लिख देंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला हम लोगों का है थर्ड क्वेश्चन नंबर थर्ड, विद्युत धारा नापने के यंत्र का नाम बताइए। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन होता है। तो विद्युत धारा नापने के यंत्र का नाम एमीटर है। एमीटर काफ़ी लोग आमीटर, इस तरह आमीटर भी लिखते हैं, तो दोनों ठीक है भाई। एक मान लीजिए English में एमीटर होता है और हिंदी में लोग आमीटर बोलते हैं, तो आमीटर लिखिए या एमीटर लिखिए, दोनों ठीक है। तो विद्युत धारा नापने के यंत्र का नाम एमीटर है या आमीटर है, ऐसे आप लिख लेंगे। उसके बाद चौथा हम लोगों का क्वेश्चन है कि विभवांतर नापने के यंत्र का नाम बताइए, यानी विभवांतर नापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। तो वोल्ट मीटर मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, अगर आप उत्तर अपने एग्जाम में लिखेंगे तो ऐसे ही लिख देंगे कि वोल्ट मीटर विभवांतर नापने के यंत्र का नाम वोल्टमीटर है। तो इस तरह आप लिखेंगे, पूरा मतलब बड़ा कर कर, सिर्फ इस तरह वोल्टमीटर नहीं लिखेंगे। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही। तो फाइनली बताइए ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो thank you guys.